जोहार, जय Mulnivasi. मैं संकेत और आप देख रहे हैं MNTv. Rashtriya Pichhada Varg Morcha ने तीन मुद्दों के लिए राष्ट्रव्यापी चरणबद्ध आंदोलन की घोषणा की थी। उसमें आंदोलन का प्रथम चरण दिनांक 15 अक्टूबर 2021 को बड़ी सफलता के साथ पूरा हुआ। अब दूसरे चरण के आंदोलन की जोरदार तैयारी पूरे देश भर में शुरू हो चुकी है। आंदोलन का दूसरा चरण 29 अक्टूबर को शुरू होने वाला है। दूसरे चरण के आंदोलन में राष्ट्रीय स्तर पर देश के सभी जिला मुख्यालयों पर एक साथ धरना व प्रदर्शन किया जाएगा। इसके साथ ही जिलाधिकारी के माध्यम से पुनः राष्ट्रपति को ज्ञापन दिया जाएगा। जिन तीन मुद्दों के लिए यह आंदोलन हो रहा है उसमें पहला मुद्दा ओबीसी की जातीय गिनती का है। दूसरा मुद्दा EVM के बदले EVM के बजाय बैलेट पेपर से चुनाव कराने का है और तीसरा मुद्दा कृषि विरोधी केंद्र सरकार के तीन काले कानूनों को वापस लिया जाए, ये है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक दूसरे चरण के आंदोलन की तैयारी के लिए Rashtriya Pichhada Varg Morcha के कार्यकर्ता दिन रात मेहनत कर रहे हैं। जगह-जगह मीटिंग के माध्यम से लोगों को संदेश दे रहे हैं कि यह आंदोलन देश की सबसे बड़ी आबादी, जिसको पिछड़ा वर्ग कहा जाता है, उसके लिए, उसके अधिकारों के लिए शुरू किया गया आंदोलन है। यही आंदोलन उनकी दिशा और दशा को आने वाले समय में तय करेगा, क्योंकि जब तक पिछड़ों की गिनती नहीं होती तब तक उनकी संख्या का पता नहीं चलेगा और जब तक संख्या का पता नहीं चलेगा तब तक उनको किसी भी तरह का अधिकार बहाल नहीं किया जाएगा। जबकि संविधान में उनके लिए सभी प्रकार के अधिकारों का प्रावधान पहले से ही संविधान निर्माताओं ने किया हुआ है। इसलिए Rashtriya Pichhada Varg Morcha लगातार यह लड़ाई लड़ रहा है। कार्यकर्ताओं का कहना है कि 15 अक्टूबर को पहला चरण खत्म हो गया। पहले चरण में देश के सभी जिला मुख्यालयों पर राष्ट्रपति के नाम जिलाधिकारी के माध्यम से ज्ञापन दिया गया। लगभग सभी जिला मुख्यालयों पर हजारों की संख्या में लोग उपस्थित रहे। पहले चरण का आंदोलन भारी सफलता के साथ संपन्न हुआ और अब दूसरे, दूसरा चरण उससे भी बड़ी सफलता के साथ संपन्न होगा, ऐसा उनका कहना है। सूत्रों ने बताया कि दूसरे चरण की तैयारी सबसे ज्यादा दिल्ली, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल, झारखंड, ओडिशा, इन सभी राज्यों में चल, चलती हुई दिखाई दे रही है। Rashtriya Pichhada Varg Morcha के राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी विकास पटेल ने बताया कि यह आंदोलन तब तक जारी रहेगा जब तक सरकार हमारे सभी मांगों को मान नहीं लेती। जब तक सरकार नहीं मानेगी तब तक हम भी नहीं मानेंगे।
हमारा आंदोलन लगातार जारी रहेगा, क्योंकि यह केवल पिछड़ों के ही अधिकारों का मामला नहीं है, बल्कि देश के एससी, एसटी, ओबीसी, अल्पसंख्यक यानी कुल मिलाकर मूल निवासी बहुजनों के अधिकारों का मामला है। इसलिए यह लड़ाई मिलकर लड़ी जा रही है। इस आंदोलन में बहुजन क्रांति मोर्चा, भारत मुक्ति मोर्चा, भारतीय विद्यार्थी युवा बेरोजगार मोर्चा, राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति जागृति मोर्चा, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति जागृति मोर्चा, राष्ट्रीय किसान मोर्चा, बहुजन मुक्ति पार्टी सहित अन्य क्षेत्रीय दलों ने जाहिर समर्थन किया है। आगे चौधरी विकास पटेल ने कहा कि आजादी के चौहत्तर सालों में जानवरी की जानवरों की गिनती होती है, मगर पिछड़ों की गिनती अभी तक नहीं हुई, जिसके कारण पिछड़े वर्ग के सही आंकड़े उपलब्ध नहीं हो सके। आंकड़े आंकड़े उपलब्ध न होने के कारण पिछड़े वर्ग को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया। यह पिछड़े वर्ग के साथ शासक जातियों की सबसे बड़ी धो, धोखेबाजी है। इसी आंदोलन के तहत पांचवें चरण में दिनांक 10 दिसंबर को भारत बंद का भी आह्वान Rashtriya Pichhada Varg Morcha की तरफ से किया गया है।